Hello everyone and welcome again to sci-co lab assistant की Chapter-Wise सीरीज में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने पीरियोडिक क्लासिफिकेशन चैप्टर को ख़त्म कर दिया था और जिसके साथ आपका जो टेंथ का CHEMISTRY है वो भी एंड हो गया था। टेंथ की CHEMISTRY ये थे, ये जितना भी आपके Syllabus में यहाँ तक लिखा हुआ है ये क्या है, टेंथ की CHEMISTRY है। ओके, एसिड बेस वाला, chemical reaction, metal non metal, carbon and its compound और पीरियोडिक टेबल, ये पूरा कंप्लीट हो गया है। ओके, तो आज की इस वीडियो से हम क्या शुरू करेंगे, टेंथ की physics. ओके, तो मैं आपको पहले दिखा देता हूँ आपके Syllabus में टेंथ की physics में क्या-क्या दे रखा है आपके Syllabus में। ये है आपका Syllabus और इसमें जो ये वाला चैप्टर Electric Current और मैग्नेट वाला chapter, Reflection of Light, refraction, magnification, ये एक चैप्टर को तीन चैप्टर में तोड़ दिया गया है। ओके, तो मैं इसको तो एक ही चैप्टर में निपटा दूंगा एक बार में ही। ओके, तो ये है जो यहाँ से यहाँ तक है आपका, ये यहाँ से ये जो इतना पोर्शन है यही है आपका टेंथ की physics. ओके, तो इसको हम ख़त्म करेंगे एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैप्टर है आपके Syllabus के अकॉर्डिंग, तो इन्हें हम एक वीक में ही ख़त्म कर देंगे। एक वीक में यानी पाँच से लेकर छः वीडियो में ही ख़त्म कर देंगे। अगर मुझसे कोई पूछे कि physics CHEMISTRY बायो में आप सबसे अच्छा क्या पढ़ाते हो, तो मैं बोलूँगा कि physics. ओके, physics में बहुत सही पढ़ाता हूँ, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि CHEMISTRY और बायो नहीं पढ़ाता हूँ, वो भी पढ़ाता हूँ, लेकिन, लेकिन मैं physics बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर सकता हूँ। और अगर मुझसे पूछा जाए कि आपको सबसे अच्छा पढ़ाने में क्या लगता है, अगर मुझे पूछे मुझे पढ़ाने में क्या अच्छा लगता है, तो बायोलॉजी, बायो पढ़ाने में मेरे को अच्छा लगता है। लेकिन अगर मेरे से पूछे कि सबसे अच्छा क्या पढ़ा सकते हो, तो physics. तो आपको ऐसे भी पता चल जाएगा, आपको इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखना है। physics का एक भी डाउट आपके मन में नहीं रहेगा, सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे वीडियो को देखते, एक बार वीडियो को देखते ही आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। ओके, तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो आज हम पढ़ेंगे Reflection of Light. ये वाला जो चैप्टर है, मैंने अपने नोट्स में ये तीन चैप्टर है, जो ये आपके Syllabus में तीन चैप्टर है, इसको एक ही चैप्टर बना रखा है। ओके, तो हम इसे शुरू करेंगे लाइट वाले चैप्टर को, रिफ्लेक्शन वगैरह देखेंगे। ओके, तो चैप्टर का नाम है लाइट यानी कि प्रकाश। ओके, इसमें देखिए हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, और जो वीडियो होगी वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगी, ठीक है। तो हिंदी मीडियम वाले और इंग्लिश मीडियम वाले दोनों को समझ में आ जाएगी वीडियो। और इसकी पीडीएफ आपको वीडियो के ख़त्म होने के बाद Telegram Channel पे मिल जाएगी। ओके, जैसे वीडियो अपलोड होगी तो इसकी पीडीएफ भी आपको Telegram Channel और Telegram ग्रुप दोनों में मिल जाएगी, ठीक है। तो वहाँ से आप इसे डाउनलोड करके अपने नोट्स बना सकते हैं। देखिए क्या क्या पढ़ने वाले हैं। इंट्रोडक्शन ऑफ लाइट, लाइट के बारे में थोड़ा देखेंगे, लाइट है क्या। रिफ्लेक्शन यानी कि परावर्तन, और उसका जो बेसिक टर्मोलॉजी है उसमें क्या क्या टर्म्स होते हैं उन सबको देखेंगे। लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, परावर्तन के नियम देखेंगे। ओके, टाइप्स ऑफ mirror देखेंगे। ओके, कॉनकेव mirror और कॉन्वेक्स mirror, अवतल और उत्तल दर्पण। इमेज के बारे में देखेंगे यानी प्रतिबिंब। Source of light, okay, image form by plane mirror, okay, समतल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब, उसको देखेंगे।
Uses of plane mirror, plane mirror का क्या उपयोग है वो देखेंगे। Spherical mirror and terminology, spherical mirror के बारे में देखेंगे। फिर उसके बाद देखिए rules of obtain image from spherical, spherical mirror से इमेज को ऑब्टेन करने के रूल्स देखेंगे। Natures and position of image form by concave mirror, okay, nature and position image form by convex mirror दोनों के देखेंगे। यूजेस ऑफ स्फेरिकल Mirror देखेंगे, mirror formula देखेंगे और magnification का फॉर्मूला देखेंगे और साइन कन्वेंशन देखेंगे। ओके, तो काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिलेगा यहाँ से, और ये चैप्टर तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। ओके, तो यहाँ से भी आपके क्वेश्चन एक से दो जरूर देखने के लिए मिलेगा इस चैप्टर से। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। सबसे पहले देखते हैं लाइट। लाइट यानी कि प्रकाश। प्रकाश होता क्या है? ओके, तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि प्रकाश जो है वो क्या है, एक एनर्जी है, एक क्या है, ऊर्जा है। प्रकाश क्या है, एक ऊर्जा है जो हमें हेल्प करती है हमारे चारों तरफ की चीज़ों को देखने में। ओके, तो प्रकाश क्या है, एक एनर्जी है जो क्या करता है, हमें मदद करता है कि हम अपने चारों तरफ की जो चीज़ें हैं उसे हम देख सकें। Okay, it is a form of energy that enable us to see around us, कि हम देख सकें। ओके, अब देखिए it is an electromagnetic wave, ठीक है, ये क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव और मैकेनिकल वेव ये हम नाइन्थ में पढ़ चुके हैं, ठीक है, नाइन्थ में अगर आपने नहीं देखा तो आप वहाँ से देख सकते हैं, नाइन्थ की प्लेलिस्ट बनी हुई है। मोटा मोटा मैं आपको बता देता हूँ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इसको ट्रैवल करने के लिए देखिए मीडियम की आवश्यकता हो भी सकती नहीं भी, मतलब कि ये बिना मीडियम के भी ट्रैवल कर सकता है और मीडियम है तो उसमें भी ट्रैवल कर सकता है, यानी दोनों में कर सकता है, मीडियम में भी और वैक्यूम में भी। ओके, जहाँ मीडियम नहीं होता उसे क्या बोलते हैं, वैक्यूम। ओके, और जो मैकेनिकल वेव होती है उसके लिए तो हमेशा मीडियम चाहिए, अगर मीडियम नहीं है तो वो ट्रैवल ही नहीं करेगा। जैसे मैकेनिकल वेव क्या होता है, साउंड वेव। ओके, उसे अगर किसी भी मीडियम जैसे अंतरिक्ष में हम चिल्लाएंगे तो कोई सुन ही नहीं पाएगा, और जबकि जो प्रकाश है, सूर्य से प्रकाश आ रही है, बीच में अंतरिक्ष पड़ता है यानी वैक्यूम पड़ता है, तभी भी ट्रैवल करके अर्थ पे आ जाता है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव मीडियम में भी ट्रैवल करता है एज वेल एज वैक्यूम में भी है, जबकि मैकेनिकल वेव केवल मीडियम में ट्रैवल करता है। अब आगे देखते हैं टाइप्स ऑफ ऑब्जेक्ट, वस्तु के प्रकार। वस्तु दो ही प्रकार के हो सकते हैं, या तो ल्यूमिनस होंगे या फिर नॉन ल्यूमिनस होंगे। ओके, ल्यूमिनस यानी वे वे वस्तु जिनमें खुद का प्रकाश होता है। ओके, हिंदी मीडियम वाले इसको ज़रा ट्रांसलेट कर लेना। ल्यूमिनस शायद प्रदीप्त को बोलते हैं और नॉन ल्यूमिनस शायद अप्रदीप्त को बोलते हैं। देखिए मैं भी एक ऐसा स्टूडेंट हूँ जो हिंदी से English पे शिफ्ट हुआ है, यानी मैंने भी ये सारी चीज़ें पहले हिंदी में पढ़ी थी, उसके बाद मैं English पे आ गया था और English में पढ़ी। तो मैंने क्या पाया कि English में ईजी है, हिंदी से ईजी है। तो हिंदी वालों को तो मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आप जितना जल्दी से जल्दी कोशिश कर सकते हैं कि आप English में शिफ्ट हो जाएँ। ओके, हिंदी में देखिए चीज़ों को याद करना भी कठिन होता है, बहुत सारी जो टर्मोलॉजी है वो कठिन होती है प्रोनाउंसिएशन में, वहीं हिंदी और वहीं English में शॉर्ट में होता है सब चीज़ और ज़्यादा देर तक हम उसे याद भी कर सकते हैं। ओके, तो ल्यूमिनस यानी कि are those which have own light, यानी जिनका खुद का प्रकाश होता है। जैसे कि सूर्य हो गया, सूर्य क्या है, खुद का प्रकाश है। तारे हो गए, तारों के पास क्या है, खुद का प्रकाश है। चंद्रमा, चंद्रमा ल्यूमिनस नहीं होता है, ठीक है। चंद्रमा के पास खुद का प्रकाश नहीं है, सूर्य के प्रकाश से चमकता है। ओके, नॉन ल्यूमिनस की जो जिनके पास खुद का प्रकाश नहीं होता है, वो क्या होता है, दूसरे के प्रकाश से चमकते हैं। जैसे कि चंद्रमा, मून, मून किसके प्रकाश से चमकते हैं, तो सूर्य के प्रकाश से। ओके, तो ये हो गया टाइप्स ऑफ ऑब्जेक्ट। अब आते हैं हमारे टॉपिक पे। ये जो आज की वीडियो है पूरी की पूरी वीडियो है रिफ्लेक्शन पे, यानी कि परावर्तन पे। फिर इसके बाद दूसरा पार्ट आएगा जो इसका, वो आएगा आपका रिफ्रैक्शन पे, अपवर्तन पे, और इसी के साथ आपके तीन चैप्टर एक साथ ही खत्म हो जाएंगे। ठीक, तो देखिए reflection, reflection it is a bouncing back of light ray on striking the surface. देखिए क्या है, हिंदी में भी बता देता हूँ इसकी डेफिनेशन। किसी माध्यम में संचरण करती हुई प्रकाश किरण का परावर्तक सतह से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौटने की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, परावर्तन बोलते हैं। ओके, इसको समझते हैं। ये जो है ये सरफेस, इसको बोलते हैं रिफ्लेक्टर और हिंदी में बोलते हैं परावर्तक। ओके, परावर्तक बोलते हैं। ये कोई किरण है, ये एक मीडियम में था, ठीक है, और इसके नीचे अगर चल जाता तो दूसरे मीडियम में आ जाता है, एम टू में। पर यहाँ पे क्या हो रहा है, ये यहाँ से आया, रिफ्लेक्टिव सरफेस से टकराया, रिफ्लेक्टिव सरफेस से टकराया और उसी मीडियम में चला गया, जिस मीडियम में आ रहा था उसी में चला गया। तो इस क्रिया को बोलते हैं परावर्तन। ओके, जिस मीडियम में ट्रेवल करके आया, टकरा के उसी मीडियम में चला गया, ये हो गया परावर्तक। ओके, ये हो गया परावर्तन यानी कि reflection. Okay, characteristic of best reflector, best reflector के कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं। देखिए बेस्ट रिफ्लेक्टर यानी कि सबसे अच्छा परावर्तक कौन हो सकता है। देखिए it should have shining surface, जो उसका सरफेस होगा वो क्या होना चाहिए, शाइनिंग होना चाहिए, बिल्कुल चमकदार होना चाहिए। Okay, it should have polished surface, जो उसका सरफेस है वो पॉलिश्ड होना चाहिए, तभी ज़्यादा क्या होगा, रिफ्लेक्शन होगा। और it should have smooth surface, जो इसका स्मूथ, जो सरफेस है वो स्मूथ होना चाहिए, यानी कि उसका जो सरफेस होना स्मूथ हो, पॉलिश हो, शाइनी हो। अगर ये तीनों होगा तो बहुत अच्छा क्या है, रिफ्लेक्टर, बहुत अच्छा परावर्तक है। ओके, तो ये तीन गुण होते हैं किसी अच्छे परावर्तक के, किसी अच्छे रिफ्लेक्टर के। ओके, तो अब यहाँ पे एक जीके का क्वेश्चन बनता है, इसे आपको नोट कर लेना है कि सबसे अच्छा रिफ्लेक्टर कौन होता है, सबसे अच्छा परावर्तक कौन है, तो सिल्वर। ओके, चांदी क्या है, सबसे अच्छा रिफ्लेक्टर है। ओके, अब आगे देखिए लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन यानी कि परावर्तन के नियम। परावर्तन के नियम आपको बता देता हूँ। देखिए ये क्या है बताया मैंने आपको, रिफ्लेक्टर, परावर्तक सतह। ओके, ये कोई, ये जो किरण आ रही है, तो जो किरण आती है, जो रे आती है, उसको बोलते हैं इंसिडेंट रे।
English में बोलते हैं इंसिडेंट रे, हिंदी में क्या बोलते हैं? आपतित किरण। इसको क्या बोलते हैं? आपतित किरण, जो आती है, आपतित किरण। फिर यहाँ पे क्या हुआ, इससे टकराई, टकराने के बाद उसी मीडियम में चली गई, तो ये जो जाने वाली रे होती है इसको बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे। क्या बोलते हैं इसको? रिफ्लेक्टेड रे। हिंदी में बोलते हैं इसे परावर्तित किरण। क्या बोलते हैं? परावर्तित किरण। ओके, ये दोनों आपके समझ में आ गया, इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे। ओके, आपतित किरण और परावर्तित किरण। अब देखिए, और एक ये जो बीचे बीच क्या है, परपेंडिकुलर है जो, इसको बोलते हैं नॉर्मल। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? नॉर्मल, और हिंदी में बोलते हैं इसे अभिलंब। क्या बोलते हैं इसे? अभिलंब। तो आप देखिए यहाँ पे अभिलंब और आपतित किरण के बीच में एक एंगल बन रहा है, ये अभिलंब है और ये आपतित किरण है, ठीक है। इसके बीच में एक एंगल बन रहा है जिसका नाम है angle I, angle I. Okay, तो इसको क्या बोलते हैं, इस एंगल को क्या बोलते हैं? आपतन कोण, इंसिडेंट एंगल। ओके, इसको क्या बोलते हैं? आपतन कोण। और इसी प्रकार नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे यानी कि अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच में एक और एंगल बन रहा है, इसको बोलते हैं एंगल आर. इसको बोलते हैं परावर्तित कोण। इसको क्या बोलते हैं? परावर्तित कोण। ओके, ये दो एंगल बन रहे हैं और ये दोनों रे हैं। अब देखिए इसके नियम, पहला नियम क्या है? इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल, ये तीनों क्या होते हैं? एक ही प्लेन पे होते हैं। तीनों एक ही प्लेन पे दिख रहे हैं आपको, एक ही प्लेन पे तीनों। ओके, इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे ये हो गया, रिफ्लेक्टेड रे हो गया और ये नॉर्मल, तीनों क्या है? एक ही प्लेन पे है। ओके, दूसरा नियम क्या होता है? दूसरा नियम होता है कि एंगल आई बराबर एंगल आर, यानी कि आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण। ये वाला कोण और ये वाला कोण दोनों बराबर होते हैं, ठीक है। ये आगे जाके ये बहुत यूज होगा ये वाला कॉन्सेप्ट। देखिए, तो एंगल आई बराबर एंगल आर, दूसरा नियम हो गया है। तो परावर्तन के क्या है, दो नियम है कि ये तीनों जो तीनों हैं ये एक ही प्लेन पे होंगे, एक ही प्लेन पे होंगे, और जो एंगल आई है वो एंगल आर के बराबर होगा, ठीक है। इजी था। अब नेक्स्ट आगे चलते हैं, टाइप्स ऑफ Mirror, दर्पण के प्रकार। देखिए दो प्रकार के Mirror हैं, एक होता है प्लेन Mirror और एक होता है स्फेरिकल Mirror. ओके, प्लेन यानी समतल Mirror और एक होता है गोलीय दर्पण, स्फेरिकल। ओके, तो आपको मैं सबसे पहले स्फेरिकल Mirror के बारे में बताता हूँ। स्फेरिकल Mirror क्या होता है? That have curved reflected surface, जिसके पास इस टाइप का हो, कर्व्ड, ओके, उभरा हुआ हो, ठीक है, उभरा हुआ, इधर से भी रिफ्लेक्शन हो सकता है, ओके, इधर से रिफ्लेक्शन हो सकता है या फिर इधर से भी रिफ्लेक्शन हो सकता है, ओके, दोनों साइड से हो सकता है। अगर अंदर से रिफ्लेक्शन होगा तो वो होगा अवतल दर्पण, और अगर बाहर से रिफ्लेक्शन होगा तो वो होगा उत्तल दर्पण। अभी देखेंगे आगे। ओके, तो स्फेरिकल Mirror क्या होता है? जिसके पास कैसा रिफ्लेक्टर, जिसका रिफ्लेक्टेड सरफेस कैसा हो, कर्व। अभी हमने एक रिफ्लेक्टेड सरफेस देखा था, ये, ये क्या है, प्लेन है, बिल्कुल सीधा है। पर अगर ये कर्व्ड हुआ, कर्व्ड हुआ ये, ठीक है, मुड़ा हुआ हुआ, तो ये होगा स्फेरिकल Mirror. ओके, अब स्फेरिकल Mirror दो टाइप के होते हैं। कौन कौन से हैं वो दो टाइप? कॉनकेव Mirror यानी कि अवतल दर्पण और कॉन्वेक्स Mirror यानी कि उत्तल दर्पण, यही दो प्रकार के होते हैं। तो दोनों को देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं कॉनकेव Mirror यानी कि अवतल दर्पण। कॉनकेव ये कैसा होगा? केव जैसा होगा। ओके, English में इसलिए बोला मैंने कि आसान है। ओके, केव से याद याद रख सकते हैं, केव यानी कि गुफा, गुफा बना हुआ है यहाँ पे। ओके, तो कॉनकेव यानी कि अवतल दर्पण कैसा होता है कि concave is that in which reflection occurs through inner surface. Okay, अभी क्या बोला मैंने आपको कि जो स्फेरिकल Mirror होगा उसका जो रिफ्लेक्टर सरफेस होगा वो कैसा होगा? कर्व होगा, यानी इस टाइप का होगा कुछ। अब इसमें जो दो सरफेस हैं, एक इधर वाला है और एक इधर वाला है, दोनों साइड से रिफ्लेक्शन करवा सकते हैं। ओके, तो अगर हम रिफ्लेक्शन इधर से करवाएं अंदर वाले सरफेस से, ओके, और बाहर पॉलिश कर दें, एक तरफ पॉलिश तो करनी पड़ेगी वरना आर पार हो जाएगी, तब तो रिफ्लेक्शन की जगह क्या हो जाएगा? रिफ्रैक्शन हो जाएगा। ओके, तो एक तरफ तो पॉलिश करेंगे और दूसरी तरफ से क्या करेंगे? परावर्तन करवाएंगे, रिफ्लेक्शन करवाएंगे। ओके, तो अगर हम अंदर की साइड से, अंदर की साइड से रिफ्लेक्शन करवा रहे हैं, परावर्तन करवा रहे हैं, तो इसी को बोलते हैं कॉनकेव Mirror यानी कि अवतल दर्पण। Okay, reflection occur through inner surface, inner surface के थ्रू रिफ्लेक्शन होगा। ओके, यहाँ से जाके टकरा के आएगी रे। ओके, और इधर पीछे की साइड क्या करेंगे हम? पॉलिश कर देंगे। तो ये हो गया हमारा कॉनकेव Mirror. दूसरा होता है कॉन्वेक्स यानी कि उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण में इसका उल्टा होता है। ओके, अंदर की साइड से हम क्या कर देंगे? पॉलिश कर देंगे। ये पॉलिश का साइन होता है, ऐसे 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 कर देते हैं, इसको बोलते हैं पॉलिश। ओके, पॉलिश कर दिया, पॉलिश कर दिया, इसका मतलब क्या होता है? पॉलिश का मतलब कि इसके आर पार कोई लाइट नहीं जा पाएगी, अगर इसके ऊपर हम लाइट डालेंगे तो इसके पीछे से नहीं जाएगी। ओके, टकरा के वापस जाएगी, इसलिए पॉलिश कर रहे हैं। ओके, तो पीछे तो हमने मतलब अंदर की साइड तो हमने क्या कर दिया? पॉलिश, और जो उभरी हुई सतह है इसकी, वहाँ से हम क्या करवा रहे हैं? रिफ्लेक्शन करवा रहे हैं, परावर्तन करवा रहे हैं। ओके, तो कॉन्वेक्स में क्या करवा रहे हैं हम? उभरी हुई सतह से परावर्तन करवा रहे हैं। That is in which reflection occur through outer surface. Outer surface से हम क्या करवा रहे हैं? रिफ्लेक्शन करवा रहे हैं और इनर सरफेस पे हम पॉलिश कर रहे हैं। तो ये होता है आपका अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण। ओके, दो टाइप के स्फेरिकल Mirror होते हैं, इनको अभी और अच्छे से देखेंगे आगे। अब आगे देखिए इमेज यानी कि प्रतिबिंब। ओके, आपने सुना होगा प्रतिबिंब। अब मैं आपको प्रतिबिंब के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताता हूँ जो कि इस चैप्टर में बार बार यूज होगी। तो देखिए सबसे पहले प्रतिबिंब बनता कहाँ है? ओके, बनता कहाँ पे है? तो प्रतिबिंब देखिए कहाँ बनता है, जिस बिंदु पर कम से कम दो परावर्तित किरणें प्रतिच्छेद होती है या प्रतीत होती है, वहां पे बनता है प्रतिबिंब। यानी कि प्रतिबिंब बनाने के लिए मिनिमम हमें कितनी रेस चाहिए? दो रेस चाहिए। ओके, दो रेस चाहिए। अब ये दोनों रेस जहां पे भी जाके काटेगी एक दूसरे को, वहां पे बनेगा क्या? इमेज बनेगा, वहां पे इमेज फॉर्म होगा। यानी कि दो रे जहां पे भी एक दूसरे को इंटरसेप्ट करेगी वहां पे बनेगा, इंटरसेप्ट करेगी या फिर ऐसा लगेगा कि करने वाली है, ठीक है, दोनों में से एक हो।
ओके, प्रतिच्छेद होती है या फिर प्रतीत होती है कि ऐसा लगता है कि ये दोनों एक दूसरे को काटने वाली है। ओके, वहाँ पे क्या फॉर्म होगा, इमेज फॉर्म होगा, यानी कि प्रतिबिंब फॉर्म होगा। ओके, अब देखिए इमेज दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका रियल इमेज और एक होता है आपका वर्चुअल इमेज, यानी कि वास्तविक प्रतिबिंब और आभासी प्रतिबिंब। ओके, तो देखिए दोनों को बताता हूँ। रियल इमेज यानी कि वास्तविक प्रतिबिंब क्या होता है, ये तब बनता है जब प्रकाश की किरणें वास्तव में प्रतिच्छेद करती है। ओके, ये तब बनता है जब रियल में दो किरणें एक दूसरे को इंटरसेप्ट करती है। ओके, तब बनता है रियल इमेज। और वर्चुअल इमेज जब ऐसा लगता है कि दो किरणें आपस में इंटरसेक्ट कर देगी लेकिन करती नहीं है। ये आपको आगे जाके समझ में आएगा क्योंकि पूरा चैप्टर यही आएगा, बार बार आएगा इन सब में कि हम पीछे जाके उसको मिलाएंगे किरणों को। ओके, पीछे जाके मिलाएंगे यहाँ पे, जबकि वो मिलेगी नहीं, हम जानबूझ के मिलाएंगे वहाँ जाके ज़बरदस्ती। ओके, तो जहाँ पे ये प्रतीत होती है, मतलब एक्चुअल में नहीं मिल रही है, हमें लग रहा है कि मिल जाएगी वहाँ पे जाके, तो वहाँ पे जो इमेज फॉर्म होगा उसे बोलेंगे वर्चुअल यानी कि आभासी इमेज, पहला। दूसरा देखिए, पर्दे पे प्राप्त कर सकते हैं हम रियल इमेज को, पर्दा यानी कि स्क्रीन, स्क्रीन पे हम इसको ऑब्टेन कर सकते हैं रियल इमेज को। तो यही आपको याद रखना है, ये वाला इंपॉर्टेंट है कि स्क्रीन पे किस इमेज को ऑब्टेन करा जा सकता है, तो रियल इमेज को, और वर्चुअल इमेज को हम पर्दे यानी कि स्क्रीन पर ऑब्टेन नहीं कर सकते हैं, इस पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं। ओके, आगे देखिए, वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा कैसा बनता है, उल्टा बनता है। वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा उल्टा बनता है और आभासी प्रतिबिंब हमेशा सीधा बनता है। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा। ओके, वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा उल्टा बनेगा और आभासी प्रतिबिंब हमेशा सीधा बनेगा। इसके लिए एक ट्रिक है, वाउ आसी। ठीक है, वास्तविक उल्टा, आसी यानी कि आभासी सीधा। ठीक है, इससे आप याद रख सकते हैं। देखिए मैं भी निमोनिक बना के याद करता हूँ, जैसे ये निमोनिक बना रखा है, और निमोनिक बना के याद करना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, मतलब इसे बहुत लंबे टाइम तक हम याद कर पाते हैं। ठीक है, जल्दी नहीं भूल पाते हैं। भूलता हर कोई है लेकिन उसके पास ट्रिक होनी चाहिए उस चीज़ को याद करने के लिए। जैसे कि मैं क्या करता हूँ, मैं तो निमोनिक्स बना लेता हूँ, जैसे इसका निमोनिक्स बना रखा है। ठीक है, तो वास्तविक होता है उल्टा बनेगा और आसी यानी कि आवासी होगा तो सीधा बनेगा। ठीक, दर्पण के आगे बनता है रियल प्रतिबिंब। क्या होता है, दर्पण के आगे बनता है, Mirror के आगे बनता है, हमेशा Mirror के आगे फॉर्म होगा। जैसे ये Mirror है, यहाँ पे हम रिफ्लेक्शन करवा रहे हैं, तो ये इधर यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो जो इमेज बनेगा वो भी इधर बनेगा। ठीक है, इधर पॉलिश कर रखे पीछे। और जो आभासी प्रतिबिंब होता है वो हमेशा दर्पण के कैसे पीछे बनता है। ये दर्पण इधर से रिफ्लेक्शन हो रहा है तो यहाँ पे बनेगा, यहाँ पे हमने क्या रखा है, ऑब्जेक्ट रखा है, तो इमेज इधर बन रहा है पीछे में। ठीक है, तो ये था डिफरेंस रियल इमेज और वर्चुअल इमेज में। अब आगे देखते हैं image form by plane mirror. अब प्लेन Mirror के बारे में भी जान लेते हैं। अभी हमने स्फेरिकल Mirror देख लिया, अब प्लेन Mirror के बारे में देखते हैं। प्लेन Mirror देखिए, प्लेन Mirror हमेशा वर्चुअल प्रतिबिंब बनाएगा। वर्चुअल यानी कि आभासी। अब आभासी बनाएगा तो ऑब्वियसली बात कैसा होगा, सीधा होगा। आसी से आपको याद रखना है कि आभासी होगा तो सीधा होगा, ठीक है, यानी वर्चुअल और इरेक्ट बनाते हैं, ठीक। जो इमेज का साइज होता है और जो वस्तु का साइज होता है दोनों सेम होता है। ऑब्जेक्ट का साइज और इमेज का साइज दोनों क्या होता है, सेम होता है, ठीक। डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट बराबर होता है डिस्टेंस ऑफ इमेज के, यानी कि यहाँ पे इमेज, यहाँ पे ये रखा हुआ है, Mirror रखा है, प्लेन Mirror, यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, ठीक है। जो, जो डिस्टेंस होगी Mirror से लेके ऑब्जेक्ट की और जो इमेज फॉर्म होगा दोनों का क्या होगा, डिस्टेंस सेम ही होगा, दोनों का डिस्टेंस क्या होगा, सेम होगा, ठीक है। ये दर्पण के पीछे बन रहा है, क्यों बन रहा है, क्योंकि ये कैसा है, वर्चुअल इमेज है, ओके। तो दोनों का क्या होगा, डिस्टेंस सेम होगा, जितनी दूरी पे ये होगा उतनी दूरी पे ये बनेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पता नहीं कौन कौन से एग्जाम में पूछा गया है ये। देखिए लेटरली इन्वर्टेड होते हैं, यानी कि पार्श्व परिवर्तन होते हैं। लेटरल इन्वर्जन का मतलब समझते हैं। देखिए लेटरल इन्वर्जन एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ मैं आपको। आपके घर में Mirror होगा तो वो Mirror कौन सा है, प्लेन Mirror है, जिसमें आप अपनी शक्ल देखते हो रोज, वो प्लेन Mirror है, ठीक है। तभी आप, आपके शक्ल जितना बड़ा उतना ही बड़ा दिखाता है उसमें, ठीक है, बड़ा छोटा नहीं दिखाता है, इसका मतलब वो प्लेन Mirror है, ठीक। अब जब आप अपना हाथ लेके जाओगे, दायां हाथ, उसको सामने ऐसे पांच उंगलियां खोल के रखोगे हाथ, ठीक है, ऐसे पांच उंगलियां, जो भी आपके ऐसे पांच उंगलियां सामने रखोगे Mirror के, तो Mirror में इसका उल्टा बनेगा। मतलब Mirror में ऐसा लगेगा कि आपने दायां हाथ लगाया तो Mirror से ऐसा लगेगा कि वो तो मेरा बायां हाथ दिखा रहा है, ओके। तो इसमें क्या होता है, जो लेफ्ट हैंड साइड होता है वो राइट हैंड साइड दिखाता है Mirror में, ठीक है। आप करके देखोगे आपको पता चल जाएगा। तो इसी फिनोमेना को क्या बोलते हैं, लेटरल इन्वर्जन बोलते हैं, यानी कि पार्श्व परिवर्तन बोलते हैं, ठीक है। और ये पूछा गया है, ठीक है। इसमें हमारा क्या होता है, दायां हाथ बायां हाथ दिखता है Mirror में, ओके। आ, एक और बता देता हूँ मैं आपको, इससे समझ जाओगे। जैसे बॉयज़ का होगा, बॉयज़ दो, दो तरफ से अपने बाल को बनाते हैं, या तो इधर से ऐसे ऐसे करते हैं या फिर इधर से ऐसे की साइड करते हैं, ठीक है। तो जब आप सीधा करते हो, सीधा करते हो Mirror में देख के, तो वो आपका उल्टा होता है, ठीक है। अगर रियल में आपका कोई देखेगा तो वो उल्टा दिखेगा उसको, क्योंकि आपको लग रहा है कि Mirror में तो आपने सीधा बनाया, जब जबकि आपने रियल में उल्टा बनाया, वो Mirror में सीधा दिख रहा है बाल, ओके, और बनता हुआ उल्टी साइड से है, ठीक है। तो ये, ये भी एक एग्जाम्पल है, बेस्ट एग्जाम्पल समझने के लिए, ठीक। ये हो गया लेटरल इन्वर्जन। अब आगे देखते हैं स्फेरिकल Mirror के बारे में, अब अच्छे से देखते हैं स्फेरिकल Mirror. स्फेरिकल Mirror के बारे में हमने बेसिक देखा कि उसका जो सरफेस्ड होगा, परावर्तित सतह होगा, वो कैसा होगा, कर्व्ड होगा, ठीक है। अब इसमें देखते हैं, बहुत सारी टर्मिनोलॉजी है इसकी स्फेरिकल Mirror की, उसे समझते हैं। देखिए सबसे पहले होता है अपरेचर, कैमरे में भी सुना होगा अपरेचर, यानी कि द्वारक।
द्वारक क्या होता है? It is a part of spherical mirror from which actually the reflection occur. ठीक है, ये हो गया स्फेरिकल Mirror. अब स्फेरिकल Mirror का वह पार्ट, वह पार्ट जितना क्या करता है, रिफ्लेक्शन करता है। जैसे यहाँ से यहाँ तक ये पूरा पार्ट क्या कर रहा है, रिफ्लेक्शन करेगा। अगर यहाँ पे कोई किरण आ जाएगी तो ये रिफ्लेक्ट कर देगा, यहाँ से रिफ्लेक्ट कर देगा। तो जितना पार्ट रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्शन करता है उसी को क्या बोलते हैं, अपर्चर बोलते हैं। ठीक है, द्वारक बोलते हैं। जैसे कि ये है। और स्फेरिकल Mirror क्या होता है, एक स्फेयर को काट के बनाया जाता है। गोलीय दर्पण, एक गोला है, गोले को बीच से काट दिया, एक तरफ हमने पॉलिश कर दिया और दूसरे साइड से हम क्या कर रहे हैं, उसका परावर्तन करवा रहे हैं, तो इसको बोलते हैं स्फेरिकल Mirror. तो जितना एरिया रिफ्लेक्शन करेगा उसी को क्या बोलेंगे, अपर्चर बोलेंगे। जैसे कि ये स्फेरिकल Mirror है, इतना जो दिखा रखा है मैंने ब्लैक से गाढ़ा गाढ़ा कर रखा है, ये क्या है हमारा अपर्चर है, यानी कि द्वारक है। ठीक है, तो अपर्चर समझ में आ गया आपको। अब आगे देखिए, Centre of curvature यानी वक्रता केंद्र। ठीक है, Centre of curvature यानी वक्रता केंद्र। It is the centre of the spherical mirror. जैसे कि मैंने आपको क्या बोला कि स्फेरिकल Mirror को हम एक गोले को काट के बनाते हैं, तो ये गोला था, गोले की जो सेंटर होगी ना उसी को बोलते हैं हम वक्रता केंद्र, यानी कि Centre of curvature. Curvature जैसे कि ये ऊपर है, ये गोला था, इसका जो सेंटर है ये यही हो गया आपका Centre of curvature. इसे किससे रिप्रेजेंट करते हैं, कैपिटल सी से, कैपिटल सी से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, तो ये केंद्र हो गया वक्रता केंद्र। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा principal axis, यानी कि मुख्य अक्ष। मुख्य अक्ष क्या होता है, वक्रता केंद्र से जो सीधी लाइन जाती है उसी को बोलते हैं हम principal axis. जैसे कि ये वाली जो लाइन जा रही है, ठीक है, ये वाली लाइन, ये क्या है हमारा principal axis. ये आगे भी, आगे भी बढ़ा सकते हैं हम, जितना आगे बढ़ा सकते हैं, पीछे भी बढ़ा सकते हैं, जितना पीछे बढ़ाना चाह सकते हैं। ठीक है, तो ये जो लाइन है वक्रता केंद्र से जो सीधी जा रही है इसी को बोलते हैं principal axis. Okay, principal axis यानी कि मुख्य अक्ष। नेक्स्ट है पोल। पोल यानी कि ध्रुव। ध्रुव क्या होता है, it is the point where principal axis strike the mirror. वह पॉइंट, ये था principal axis, principal axis C से जाता है, वक्रता केंद्र से जा रहा है, जहां पे इसने इसको टच किया अपर्चर को, जिस पॉइंट पे यहाँ पे टच किया इसने, तो यही क्या हो गया, पोल हो गया। ओके, बड़ा करके बताता हूँ, ये हो गया सी। सी से जो लाइन जाती है इसको बोलते हैं मुख्य अक्ष। मुख्य अक्ष देखिए जहाँ पे दर्पण को टच मार रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे टच कर रहा है ना, तो यही हो गया हमारा पोल। इसको पी से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, ये पोल हो गया। नेक्स्ट देखिए रेडियस ऑफ कर्वेचर, वक्रता त्रिज्या। वक्रता त्रिज्या क्या है, it is the distance between C and P, यानी कि बड़ा करके ही बना देता हूँ। ये सी था, सी से जो लाइन जाती है उसको बोलते हैं principal axis. Principal axis कहाँ पे टच करता है, ध्रुव पे। तो जो सी से लेके ये पी तक की दूरी है इसी को बोलते हैं हम वक्रता त्रिज्या। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, वक्रता त्रिज्या। इसे कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते हैं। इसे किससे करते हैं, कैपिटल आर से, वक्रता त्रिज्या। ओके, रेडियस ऑफ कर्वेचर। ठीक, Okay, it is the distance between C and P, ये हो गया। फोकस, फोकस क्या होता है देखिए, आप फोकस समझिए। ओके, फोकस को हिंदी में फोकस ही बोलते हैं। Focus, it is the point where all reflected ray meet और अपीयर टू मीट। यानी कि स्फेरिकल Mirror में परावर्तन के बाद जितनी भी रेज हैं, जितनी भी किरणें हैं, जिस पॉइंट पे आकर मिलती है उसी को बोलते हैं फोकस, या फिर मिलती हुई प्रतीत होती है उसी को बोलते हैं फोकस। जैसे कि यहाँ से एक रे गई, पहले मैं अच्छे से बना, तो ये सी हो गया, सी से ये गई, प्रिंसिपल हो गया, ये हो गया पी, ये रे गई और ये मान लेते हैं कि कैसा है ये कॉनकेव Mirror यानी अवतल दर्पण, तो यहाँ इधर रिफ्लेक्ट होगा, रिफ्लेक्ट होके ये आ गया, एक और रे भेजा हमने, रिफ्लेक्ट होके यहाँ आ गया, ये भी रिफ्लेक्ट होके यहाँ, रिफ्लेक्ट होके यहाँ, तो इस पॉइंट पे सारी किरणें क्या हो रही है, वहाँ से टकरा के आके यहाँ पे मिल रही है। तो इस पॉइंट पे जहाँ पे सारी किरणें परावर्तन के पश्चात आके मिलती है उसी को बोलते हैं फोकस। ये हो गया फोकस, इसको कैपिटल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक। तो फोकस समझ गए आप, परावर्तन के पश्चात सारी किरणें जहाँ पे आके मिलती है उसी को मिलती है या फिर मिलती हुई, मिलती हुई प्रतीत होती है, मिलती हुई प्रतीत, ठीक है। अपीयर वाला पॉइंट आपको आगे अच्छे से समझ में आएगा जब हम अवतल दर्पण के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो उसको बोलते हैं फोकस, इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं, कैपिटल एफ से। अब एक होता है focal length. Focal length क्या होता है, distance between focus and pole. देखिए फिर से बनाता हूँ मैं डायग्राम, ये सी हो गया, सी से क्या जाएगा, ये प्रिंसिपल एक्स, यहाँ पे पी पे इसने स्ट्राइक किया। अब यहाँ पे था एफ, जहाँ पे सारी किरणें टकरा के आ रही थी, तो जो एफ से लेके पी तक की जो डिस्टेंस है यही होता है हमारा focal length. Okay, focal length क्या हो गया, एफ से लेके पी तक, और सी से लेके पी तक क्या होता था, आर होता था, ठीक है, रेडियस ऑफ कर्वेचर, वक्रता त्रिज्या होता था। लेकिन एफ से लेके पी तक इतना डिस्टेंस, इसको बोलते हैं हम focal length. ओके, अब एक पॉइंट आपको नोट करना है, एक फॉर्मूला ये है जिसपे क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, डायरेक्ट न्यूमेरिकल पूछा जाता है, आप इस पर वैल्यू पुट करोगे और आंसर आ जाता है। छोटे द्वारक अपर्चर के गोलीय दर्पण के लिए वक्रता त्रिज्या, ठीक है, रेडियस ऑफ कर्वेचर, फोकस दूरी की दुगनी होती है, focal length की दुगनी होती है। अच्छा, focal length को स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, तो देखिए ये स्मॉल एफ है, तो फॉर्मूला क्या बना, अगर इसको मैं फॉर्मूले का फॉर्म में लिखूंगा, ये जो रेडियस होती है वो क्या होती है, दो गुना एफ होती है, focal length की क्या होती है, डबल होती है, ठीक है। बना के भी देख सकते हो आप, ये सी है, ये हो गया पी, सी से पी तक क्या है, ये आर है, यहाँ पे होता है एफ, ठीक है। तो आपको दिख रहा है ना कि ये डबल होगा इसका, ये सी पी कितना होगा, डबल होगा ना एफ पी का, एफ पी का डबल होगा। डायग्राम बना के आप समझ सकते हो। तो यही फॉर्मूले का फॉर्म में लिख दिया गया कि जो आर होता है वो क्या होता है, दो गुना होता है focal length के, या फिर इसी को हम कैसे लिख सकते हैं, दो को यहाँ भेज देते हैं, ओके, दो यहाँ चल जाएगा डिवाइड में, तो एफ बराबर आर बाई टू हो सकता है। यानी जो focal length होता है वो रेडियस का क्या होता है, आधा होता है, ये भी बोल सकते हैं हम, ठीक। तो ये एक फॉर्मूला हो गया, पहला फॉर्मूला, ठीक।
अब आगे देखते हैं अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण के किरण आरेख बनाने के नियम, लॉ देखते हैं। इनके हम अभी रे डायग्राम बनाएंगे ना, तो रे डायग्राम बनाने से पहले हमें कुछ नियम पता होने चाहिए कि कैसे, कहाँ से टकरा के कहाँ पे मिलेगी, कैसा होगा, ये सब हमें पता होना चाहिए। तो देखिए रे डायग्राम के नियम कौन कौन से होते हैं। देखिए पहला नियम क्या है, the incident ray that comes parallel to principal axis. Principal axis आपको पता चल गया क्या होता है, इंसिडेंट रे क्या होता है पता चल गया आपको, ठीक है। तो जो इंसिडेंट रे, आपतित किरण जो principal axis के मुख्य अक्ष के समांतर आती है, ठीक है, रिफ्लेक्शन के बाद, रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ से जाएगी, फोकस से जाएगी, क्योंकि रिफ्लेक्शन के बाद सभी रेज कहाँ पे मिलती है, फोकस पे मिलती है, तो ये भी वहीं पे मिलेगी। तो ये आई कोई इंसिडेंट रे, ये देखिए पैरेलल है, समांतर है किसके, principal axis के, टकरा के कहाँ से गई, फोकस से। पहला नियम क्या होता है, यही होता है कि कोई भी रे आएगी जो principal axis के पैरेलल होगी, वो टकराने के बाद यानी परावर्तन के बाद हमेशा फोकस से होके जाएगी। ये तो हो गया अवतल दर्पण में। इसी को देखिए उत्तल दर्पण में, उत्तल दर्पण में क्या होता है, बाहर से हम करवाते हैं रिफ्लेक्शन। तो देखिए ये आई कोई इंसिडेंट रे, टकराने के बाद, अब यहीं पे यही बोल रहा था मैं, प्रतीत होती है, रियल में नहीं होता। अब देखिए ये टकरा के वापस चली गई, ये तो चली गई वापस, लेकिन अब हम इसको पीछे मिलाएंगे, पीछे पीछे मिलाएंगे तो ये एफ पे मिले मिलती हुई लगेगी, ठीक है। यहाँ पे मिल नहीं रही ना, रे तो चली गई टकरा के उधर, पर हमने इसको ज़बरदस्ती पीछे मिलाया और ये कहाँ पे मिली, एफ पे, फोकस पे। तो यही पॉइंट अभी बार बार पीछे आ रहा था कि प्रतीत होती है, मिलती हुई प्रतीत होती है, आप समझ गए होंगे, क्योंकि अवतल दर्पण में टकरा के तो वापस चलेगी, हमने इसको पीछे मिलाया ज़बरदस्ती, तो ये एफ पे मिल रही है। ओके, तो पहला नियम क्या था कि जो, जो भी principal axis के पैरेलल जो भी इंसिडेंट आएगी वो रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ से होकर जाएगी, फोकस से, याद हो गया ये। दूसरा देखिए, पहले नियम का उल्टा होता है। पहले नियम का उल्टा मतलब कि जो फोकस से होके आएगी वो रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ से चल जाएगी, principal axis के पैरेलल चली जाएगी, simple. The incident ray coming from focus, जो फोकस से आएगी इंसिडेंट रे, वो रिफ्लेक्शन के बाद क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी principal axis के। ये देखिए फोकस है, फोकस से आई है, तीर बना रखा है देखिए मैंने, फोकस से आई, रिफ्लेक्शन के बाद पैरेलल हो जाएगी principal axis के। तो पहला और दूसरा नियम क्या है, एक दूसरे के उल्टे हैं, दोनों याद हो गए। अब इधर उत्तल दर्पण का भी बना सकते हो ऐसे ही। थर्ड देखिए, the incident ray coming through C retrace it path, यानी कि जहाँ से आती है वहीं से वापस चली जाती है, अपने पाथ पे रिट्रेस हो जाती है। क्या क्या बोल रहा है इस पॉइंट में, वक्रता केंद्र यानी कि centre of curvature से अगर कोई रे आ रही है, देखिए ये है centre of curvature यहाँ पे ना, यहाँ से कोई रे आई, टकराने के बाद वापस यहीं से चल जाएगी, इधर से आई इधर से ही चल गई, ठीक है। ऐसे ही अगर हम उत्तल में करें, ये है टकरा के वापस चली गई और इसको पीछे बढ़ाएंगे तो कहाँ पे मिलेगी ये, centre of curvature पे। ओके, तो इस पॉइंट में हमने क्या सीखा कि अगर कोई रे Centre of curvature यानी कि सी से आएगी तो टकराने के बाद सी से ही चली जाएगी वापस। ये हो गया थर्ड पॉइंट। ये सब अभी यूज होंगे आगे जाके जब हम रे डायग्राम बनाएंगे। चौथा नियम देखिए कि the incident ray striking at pole by certain angle is reflected through same angle. मतलब कि कोई रे आई, उसने पोल को, पोल को जिस एंगल पे स्ट्राइक किया, बड़ा बना के देता हूँ, ठीक है, ये रे आई, इसने पोल यहाँ पे पी है, इसको जिस एंगल पे स्ट्राइक किया, जैसे आई पे स्ट्राइक किया, तो सेम उसी एंगल पे वापस रिफ्लेक्ट होगी। मतलब कि यदि ये 30 डिग्री पे आपतित हुई, ठीक है, इंसिडेंट हुई, तो 30 डिग्री पे ये क्या होगी, रिफ्लेक्ट होगी। तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या होगा, दोनों बराबर होगा। तो ये हो गया फोर्थ पॉइंट। ओके, ऐसे आप उत्तल में भी देख सकते हो, ठीक। तो ये तो हो गए नियम, चार नियम होते हैं। इन नियमों का उपयोग करके हम क्या बनाएंगे, अब रे डायग्राम बनाएंगे, उत्तल का और अवतल का। ओके, आपके एग्जाम में नहीं आएगा रे डायग्राम बनाने के लिए, लेकिन आपको आना चाहिए बनाने। क्यों? क्योंकि आपको मैं बोल रहा हूँ कि मैंने रटाना नहीं है कुछ भी, मैं आपको समझाऊंगा। तो अगर आप समझ जाओगे तो वहाँ पे आपको कुछ भी नहीं रटना। physics में तो कुछ भी नहीं रटने के लिए होता है, कुछ वैल्यूज़ रटनी पड़ती है और फॉर्मूले रटने पड़ते हैं, बाकी सब कुछ समझने का होता है physics में। ओके, तो देखिए nature and position of image form by concave mirror. आपको भी पता है कि ये कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपने भी एक ना एक क्वेश्चन तो फेस किया ही होगा अपनी लाइफ में इस वाले टॉपिक से। ओके, देखिए इसके लिए मैंने एक टेबल बना दिया है, ठीक है। अभी मैं इसको सबको रे डायग्राम के थ्रू भी समझाऊंगा आपको। देखिए सबसे पहले अगर आपको रे डायग्राम बनाना है तो आपको क्या क्या आना चाहिए, एक तो आपको Mirror बनाना चाहिए, Mirror बनाना उसमें क्या है, ऐसी लाइन खींच दिया, ठीक है। सी बनाना आना चाहिए, सी पता है आपको, सी से लाइन जाएगी principal axis और ये पी, पी पे इसको स्ट्राइक करेगी, और एक होता है एफ। बस इतना आना चाहिए आपको बनाने, इतना आ गया आपको बनाने, अब हो जाएगा। देखिए आपका इधर क्या होता है, अनंत होता है, इधर अनंत होता है, मतलब कि इस लाइन को हम इन्फिनिटी तक खींच सकते हैं, अनंत तक खींच सकते हैं, तो इधर अनंत हो गया। ओके, पहला पोजीशन देखिए, यदि हम ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पर रखते हैं, ऑब्जेक्ट को हमने यहाँ रख दिया इन्फिनिटी पे, इन्फिनिटी पे यानी अनंत पे ऑब्जेक्ट, तो देखिए ये कहाँ पे बनेगा, ये अनंत पे, इससे एक किरण आएगी जो कि मुख्य एक्सिस के पैरेलल होगा, होगा मुख्य एक्सिस के पैरेलल। अब जो मुख्य एक्सिस के पैरेलल होता है वो रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ से जाती है, फोकस से जाती है। एक और, और हमें पता है कि अगर हमें प्रतिबिंब बनाना है तो हमें कम से कम दो रेज चाहिए, तो एक और रेज आएगी, वो भी क्या होगा, वो भी क्या होगा, रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ से जाएगी, फोकस से होके जाएगी, ठीक है। अब ये हम फोकस पे इसने काटा, हमने प्रतिबिंब में भी देखा था कि जहाँ पे दो रेज एक दूसरे को काटती है वहीं पे प्रतिबिंब बनता है। तो प्रतिबिंब कहाँ पे बना, फोकस पे बना, फोकस पे बना, ऐसे बनेगा, उल्टा प्रतिबिंब बनेगा। ये ऐसे में था ना, ये एरो मैंने इसलिए बना रखा है, ये सिरे एरो, और इधर बनेगा ऐसे में।
ठीक है, इस टाइप का प्रतिबिंब बनेगा। समझ में आ गया? इन्फिनिटी पे रखेंगे तो कहाँ पे बनेगा? फोकस पे बनेगा। पहला तो ये पता चल गया कि कहाँ पे बनेगा, फोकस पे बनेगा। अब इसका साइज देखिए, ये इतना बड़ा था और ये क्या है, छोटा। तो कैसे बनेगा? छोटा साइज बनेगा। कितना? बहुत ज़्यादा छोटा साइज बनेगा, यानी पॉइंट साइज का बनेगा, बिल्कुल पॉइंट साइज, बिंदु के आकार का बनेगा। नेचर कैसा है, मतलब रियल है या फिर वर्चुअल है। ये देखिए दर्पण है और दर्पण के सामने इमेज बन रहा है, यानी कि क्या हुआ, रियल इमेज होगा। अब रियल इमेज है तो कैसा होगा, ये उल्टा होगा, तभी ये उल्टा बना है। देखा, सब चीज़ लिंक है, एक भी चीज़ आपको रटना नहीं पड़ा। ठीक है, इन्फिनिटी पे था, कहाँ पे बना, फोकस पे। फोकस पे बना, कैसा बना, उल्टा बना। उल्टा बना है तो कैसा बना, रियल बना, रियल बना है। और कैसा आकार कैसा है इसका, तो पॉइंट साइज है, वस्तु से छोटा है, बहुत ज़्यादा छोटा है। ठीक है, तो पहला हो गया ये। ठीक, दूसरा देखिए बियॉन्ड सी, यानी कि सी से परे रखा हुआ है। ये सी हो गया और ये हो गया पी और ये हो गया एफ। हमें बोला कि बियॉन्ड सी यानी इन्फिनिटी पे नहीं है, इन्फिनिटी के आगे है, यानी सी से थोड़ा पीछे रख दिया गया है, यहाँ पे रखा है वस्तु। तो जब हम वस्तु को यहाँ पे रखेंगे तो वस्तु कहाँ पे बनेगा प्रतिबिंब, सी और एफ के बीच में बनेगा प्रतिबिंब। कहाँ पे बनेगा, सी और एफ के बीच में बनेगा। अगर हम वस्तु को सी से परे रखेंगे यानी सी से पीछे रखेंगे, ये सी है, सी से पीछे रखा हमने यहाँ पे, ओके, बियॉन्ड सी बोलते हैं इस पोजीशन को। ठीक है, यहाँ पे रखा हमने, तो वस्तु की इमेज कहाँ पे बनेगी, सी, ये सी है और ये एफ है, यहाँ पे बनेगा। देखिए इन सबको ना मैं अभी एक एक ट्रिक बताऊंगा, एक सिंपल सी ट्रिक बताऊंगा और आपको पूरा याद हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पे बनेगा, सी और एफ के बीच में बनेगा। कैसा बनेगा, छोटा बनेगा, वस्तु से छोटा बनेगा इमेज। और नेचर कैसा है इसका, तो देखिए दर्पण के सामने बन रहा है, सामने बन रहा है तो रियल बनेगा, और रियल बन रहा है तो कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा। ओके, रियल एंड इन्वर्टेड। ठीक है, ये भी समझ में आ गया आपको। बियॉन्ड सी रखेंगे तो कहाँ बनेगा, between focus and centre of curvature के बीच में बनेगा, उल्टा बनेगा, रियल बनेगा, छोटा बनेगा। ठीक, थर्ड देखिए, अगर हम सी पे रखेंगे तो बहुत ईजी है, सी पे रखेंगे, सी पे देखिए ये सी है, ये एफ है, सी पे रखेंगे तो कहाँ पे बनेगा, सी पर ही बनेगा। ठीक है, ये तो इजी है बहुत, ये तो आपको ऐसे ही याद हो जाएगा। अगर हम वस्तु को सी पे रखेंगे तो सी पर ही बनेगा, सेम साइज का बनेगा, जितना बड़ा ये रखा हमने उतना ही बड़ा बनेगा। और नेचर कैसा होगा इसका, तो सिंपल देखिए, ये ये Mirror है, Mirror के सामने बन रहा है, सामने बन रहा है यानी कि कैसा होगा, रियल है, रियल बनेगा तो कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा। ठीक है, क्योंकि हमने पढ़ लिया जो रियल होगा वो हमेशा उल्टा बनेगा, इन्वर्टेड। तो सी पे सेम साइज का बनता है, उल्टा बनता है और कैसा होता है, वास्तविक बनता है। ओके, अब और आगे ले जाते हैं वस्तु को हम। ये सी है, एफ है, ओके, पी है ये।
अब हम लेके गए वस्तु को बिटवीन सी और एफ, इसके बीच में रख दिया, बिटवीन सी और एफ के बीच में, तो जो वस्तु है वो कहाँ और पीछे भाग जाएगा, यानी कि सी से पीछे बन जाएगा, यानी बियॉन्ड सी बनेगा। ठीक है, जब हमने यहाँ पे रखा तो क्या होगा, बियॉन्ड सी बन जाएगा। अब आपको एक चीज़ मैं नोटिस करवाता हूँ, ये इस चीज़ को आप ट्रिक के जैसे ले सकते हो, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी इन सब चीज़ों को याद करने में। और अगर आप एग्जाम टाइम पे भूल भी जाओगे तो ये चीज़ आपको हेल्प करेगी। देखिए वो क्या चीज़ है, आपने नोटिस किया होगा, हमने जब इन्फिनिटी पे रखा तो एफ पे बना, फिर हम आगे लेके आ गए, आगे लेके आए तो ये और इधर आ गया, मतलब इसके बीच में आ गया, पीछे भाग गया। फिर हम सी पे लाए तो सी पे बना, फिर हम आगे ले जा रहे हैं तो और पीछे आ रहा है। मतलब कि जैसे जैसे हम वस्तु को दर्पण के पास लेके जा रहे हैं तो प्रतिबिंब दर्पण से दूर जा रहा है। ठीक है, यही बताना था मेरे को आपको। जैसे जैसे हम प्रतिबिंब को दर्पण के पास लेके जा रहे हैं तो प्रतिबिंब क्या है, दर्पण से दूर भागता जा रहा है। ठीक है, और जब सी पे लाए तब तब वो पकड़ा गया था, मतलब सी पे लाए थे तो सी पे, अब और आगे ले जाएंगे तो ये और दूर भागेगा। ठीक है, जैसे कि अभी हमने देखा कि जब हमने सी और एफ, सी और एफ के बीच में रखा हमने यहाँ पे, तो अब कहाँ पे बनेगा, इधर पीछे भागेगा। और फिर और आगे ले जाएंगे, जब हम एफ पे ले जाएंगे तो और पीछे भाग जाएगा ये। समझ में आ गया आपको? यानी जैसे जैसे आगे ले जा रहे हैं वैसे वैसे प्रतिबिंब क्या हो रहा है, पीछे भाग रहा है। तो जब हम सी और एफ के बीच में रखेंगे तो कहाँ बनेगा, बियॉन्ड सी बनेगा, बियॉन्ड सी बनेगा। ओके, अब देखिए जब सी पे था तब क्या था, सेम साइज का था। अब इससे इधर जैसे ही जाएगा इसका साइज बढ़ना शुरू हो जाएगा। ठीक है, सी से इधर गया तो साइज बड़ा हो जाएगा इसका। और देखिए उल्टा तो बना ही है क्योंकि ये मिरर के सामने बना है, तो सामने बना है तो रियल बना है, रियल बना है इसका मतलब क्या है, उल्टा है। तो जब हम सी और एफ के बीच में रखेंगे तो कहाँ पे इमेज बनता है, बियॉन्ड सी। ओके, वक्रता केंद्र के परे बनता है, उल्टा बनता है, वास्तविक बनता है और वस्तु से बड़ा बनता है, और वस्तु से बड़ा बनता है। ओके, इनलार्ज होता है। ओके, अब एक पॉइंट और आगे ले जाते हैं, यानी एफ पे ले जाते हैं। सी था, एफ था, पी था, यहाँ पे ले गए। तो अभी जो वस्तु यहाँ पे बन रहा था अब ये चल गया सीधे इन्फिनिटी पे। ठीक है, अब ये कहाँ पे बनेगा, इन्फिनिटी पे बनेगा, और इन्फिनिटी पे बनेगा तो बहुत ज़्यादा बड़ा बनेगा। ओके, तो जब हम वस्तु को फोकस पे रखते हैं तो ये बनता है इन्फिनिटी पे, और दर्पण के सामने बन रहा है तो कैसा होगा, रियल है, और रियल है तो कैसा होगा, उल्टा होगा। ठीक, ये हो गया। अब आते हैं लास्ट पोजीशन, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें सारा काम हमारा ख़राब हो जाएगा। इसे बोलते हैं स्पेशल कंडीशन। स्पेशल कंडीशन में देखिए क्या हो रहा है, जब हम वस्तु को पी और एफ के बीच में रख रहे हैं, सी है, एफ है और ये पी है, हमने अब वस्तु को रख दिया यहाँ पे, तो अब क्या होता है, जो इमेज है ना दर्पण के सामने बनने के बजाय पीछे बन जाता है, इधर बन जाता है, इधर बन जाता है इमेज। ठीक है, अब देखिए आपको पता है कि दर्पण के पीछे इमेज बनेगा तो कैसा बनेगा, वर्चुअल है, आभासी है, और जो आभासी होता है वो कैसा होता है, सीधा होता है, आसी।
ठीक है, इसलिए मैंने इसको सीधा बनाया, आप समझ में आया सीधा क्यों बनाया। तो जो ये लास्ट वाली कंडीशन है, यानी फोकस और पी के बीच में जब हम रखते हैं तो इमेज दर्पण के पीछे बन जाता है, दर्पण के पीछे बन गया, यानी कि इस कंडीशन में कैसा होगा, इमेज वर्चुअल होगा, वर्चुअल होगा तो कैसा होगा, इरेक्ट होगा, और कैसा होता है, बड़ा बनता है, वस्तु से बड़ा बनता है। तो ऊपर के पांच कंडीशन थी ना, ये पांच है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक। पांच कंडीशन में तो रियल और इन्वर्टेड बनता है पांच कंडीशन में, लेकिन लास्ट कंडीशन में जब हम वस्तु को एफ और पी के बीच में रखते हैं तो ये कैसा बनता है, वर्चुअल और इरेक्ट बनता है, ठीक है। तो इसीलिए इसको बोलते हैं स्पेशल कंडीशन, ठीक है। लास्ट वाले कंडीशन में कैसा बनता है, आभासी और सीधा बनता है, ठीक है। तो ये थे छह कंडीशन, इसको आप दो तीन बार देखोगे खुद से याद हो जाएगा, ओके। ये तो हो गया कॉनकेव Mirror के पोजीशन, ठीक है। अब देखते हैं हम कॉन्वेक्स यानी कि उत्तल दर्पण के पोजीशन देखते हैं, उसकी प्रकृति कैसे होती है। Image form by convex mirror, इसमें तो दो ही होती है, दो ही कंडीशन होती है, ठीक है। वहाँ पे छह कंडीशन है, यहाँ पे दो कंडीशन होगी सिर्फ। दो कंडीशन कौन कौन है? फर्स्ट कंडीशन देखिए, पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि फर्स्ट कंडीशन जब हम इसको इन्फिनिटी पर रखेंगे, ठीक है, उत्तल दर्पण बना लीजिए, उत्तल दर्पण, ठीक है, ये होगा इन्फिनिटी, ठीक। इसका सी किधर होगा, इधर होगा, एफ किधर होगा, इधर होगा, ठीक है। ये क्या हो गया, पी, और रिफ्लेक्शन किधर से होगा, बाहर की तरफ से होगा, ठीक। तो वस्तु को हम इधर रखेंगे तभी तो बाहर की तरफ से होगा, तो हमने रखा वस्तु को इन्फिनिटी पे। तो जब हम इन्फिनिटी पे रखेंगे वस्तु को तो ये कहाँ पे बनेगा, फोकस पे बनेगा, ठीक है। जब हम इन्फिनिटी पे रखेंगे तो वस्तु कहाँ पे बनेगा, फोकस पे बनेगा। कैसा बनेगा, छोटा बनेगा। देखिए बड़ा था, ये छोटा बन गया। और कैसा है ये, आभासी और सीधा है। क्यों? क्योंकि जिस साइड हमने इसको रखा, और ऐसे भी देखिए ये किधर बन रहा है, दर्पण के पीछे बन रहा है, दर्पण के पीछे बन रहा है, यानी कि कैसा होगा ये, आभासी होगा, और आभासी है तो कैसा होगा, सीधा होगा, ठीक है। तो पहला कंडीशन क्या है कि जब हम इन्फिनिटी पे रखेंगे तो कहाँ पे बनेगा, फोकस पे बनेगा, फोकस पे बनेगा, और किधर बन रहा है, दर्पण के पीछे बन रहा है, पीछे बन रहा है, इसका मतलब कैसा है, आभासी है, आभासी है, इसका मतलब कैसा है, सीधा है, ठीक है, वर्चुअल और इरेक्ट है, ओके। और कैसा है, पॉइंट साइज का है, छोटा है मतलब, पहला कंडीशन। दूसरा कंडीशन है कि इन्फिनिटी को छोड़ के कहीं पे भी रख दो, इन्फिनिटी को छोड़ के कहीं पे भी रख दो, यानी कि इन्फिनिटी और पी के बीच में कहीं पे भी रख देते हैं, कहीं पे भी रख देते हैं, तो कहाँ पे बनेगा ये, तो ये बनेगा हमेशा कहाँ पे बनेगा, पी और एफ के बीच में बनेगा। इमेज बना देता हूँ मैं, देखिए ये एफ हो गया, ये सी हो गया, ये इन्फिनिटी था। इन्फिनिटी और पी के बीच में कहीं पे भी रख देंगे इमेज, कहीं पे भी, कहीं पे भी ऑब्जेक्ट रख देंगे तो ये कहाँ पे बनेगा, यहाँ पे बनेगा, यानी पी और एफ के बीच में बनेगा हमेशा, पी और एफ, एफ के बीच में बनेगा। कैसा बन रहा है, छोटा बन रहा है, छोटा बन रहा है, और कैसा है, दर्पण के पीछे बन रहा है, यानी कि कैसा है ये, आभासी है, आभासी है, इसका मतलब क्या है, सीधा है, ठीक। तो एक चीज़ आपने यहाँ पे नोटिस किया कि उत्तल दर्पण में हमेशा इमेज कैसा बन रहा है? आभासी और सीधा बन रहा है। उत्तल दर्पण में इमेज हमेशा आभासी और सीधा बन रहा है, यानी कि वर्चुअल और इरेक्ट बन रहा है। जबकि अवतल दर्पण में पांच कंडीशन में तो रियल और इन्वर्टेड था, लेकिन लास्ट वाली कंडीशन में काम खराब हो गया था, ठीक है। तो उसमें हम ऑल ऑल वाला नहीं लगा सकते, लेकिन इसमें हम ऑल लगा सकते हैं कि इसमें जितनी भी कंडीशन है, जितनी भी क्या दो ही तो कंडीशन है, तो दोनों कंडीशन में कैसा होता है, ये आभासी और सीधा होता है। क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है आपसे घुमा के कि ऐसे दर्पण का नाम बताओ जिसमें प्रत्येक स्थिति में प्रत्येक स्थिति में प्रतिबिंब आभासी और सीधा होगा, यानी कि इमेज इमेज वर्चुअल और इरेक्ट होगा। तो कौन सा कौन सा होगा वो Mirror? तो ये होगा कॉन्वेक्स, यानी कि उत्तल दर्पण, ठीक। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ, वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो गई है। कल की वीडियो में हम सबसे पहले देखेंगे कि इसके यूजेस क्या है Mirror के, कॉन्वेक्स और कॉनकेव के। उसके बाद मैं आपको चिन्ह परिपाटी बताऊंगा। चिन्ह परिपाटी बताने के बाद मैं आपको फॉर्मूले के बारे में बताऊंगा, Mirror का फॉर्मूला। फिर उसके बाद हम न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे। ओके, तो आज की वीडियो को मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ। कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपने इस वीडियो से कुछ सीखा है तो इस वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।